अगर कोई charge particle कैसे move करता है यह देखो magnetic field में move करता है कैसे कुछ इस तरीके से move करता है तो यह अपका infinite magnetic field है, infinite का मतलब कोई boundary नहीं है magnetic field ही magnetic field है, magnetic field ही magnetic field है हर तरफ, जगे ही जगे है, तो होगा क्या, जब कोई charge particle इसके अंदर move करेगा with a velocity of v vector, तो यह charge particle क्यू है अभी आज हमने सीखा था, क्या सीखा था, क्या सीखा था, कैसे move करेगा anti clock, अभी पूरा circle बनाएगा, इसलिए circle बनाएगा क्योंकि इसके बाद space है घूमने के लिए, कोई sector तो है नहीं, कोई यह तो है नहीं कि सबसे important result, suppose यह बनाओ साथ साथ प्लीज, यह magnetic field है, magnetic field ऐसे है, right की तरफ तो magnetic field है, left की तरफ magnetic field नहीं है, ठीक, यहाँ कोई magnetic field नहीं, यह magnetic field और infinite है यहाँ पे, यह ही नहीं, तो बनाओ diagram, ठीक है, तो इस diagram में, suppose करो एक charge particle कैसे enter करता है, एक charge particle enter करता है with a velocity of v-vector, एक charge particle enter करता है with a velocity of v-vector, yellow, or such that, इसने वर्टिकल के साथ, एंगल जो बनाया, वो alpha बनाया, क्योंकि नॉर्मली मैं हमेशा, straight enter कर वा रहा हूं, magnetic field में, charge particle को, इस बार straight नहीं है, इस बार, एंगल पे entry हो रही है, जब यह एंगल पे enter करेगा, तो देखो क्या लगेगा, पहले देख लो एक बार, यह circle में घूमना शुरू कर देगा, पर problem ही है, कि यह बहुत दूर जानी पाएगा, क्योंकि एंगल ही छोटा रखा हुए आपने, मोडा हुए आपने, तो यह फटा-फट बाहर आजाएगा, जिब कि बाहर आएगा, तो किसी velocity से बाहर आएगा, यह velocity की value भी exactly same होगी, अगर यह 2 meter per second, तो यह भी 2 meter per second हैसा क्यों, क्योंकि magnetic force जो लगेगी, इसको circle में घुमाएगी, क्योंकि 90 degree पे है, और magnetic force का भी value of velocity change नहीं करती, स्रफ direction change करती है, तो पूछा जाएगा, कि velocity 2 meter per second से, एक charge particle एंटर रहे है, तो बाहर कितनी velocity से आएगा, 2 meter per second, वो तो हमेशे ही 2 रहेगी, तो यह case है, और आपको यह बताना है, कि vertical के साथ इसका angle क्या बनेगा, यह question है, कितने angle से बाहर निकलेगा, तो इसमें geometry क्या बनेगी है, देख लें, geometry यह बनेगी, कि इसका जो, यह जो circle है, यह circle का part है, अगर मैं imaginary इसका center लूँ, तो इसका center कहीं मुझे, यहां कहीं मिलने वाला है, ऐसे, यह रहा, तो इसका center है circle का, पूरा circle अगर बनाओंगा, तो center कहीं यहां बनेगा, such that, यह perpendicular इसके ऊपर draw करो, यह perpendicular है, यह radius कितने है, r है, radius r and r है, ठीक है यहां तक, without इसमें, अब इसके अंदर एक और construction करो, यह देखो, एक imaginary line यहां खीचो horizontal और यहां खीचो horizontal, यहां खीचो, यहां खीचो, अब answer दो by geometry, यह देखो, answer दो, अगर यह alpha, तो बोलो यह angle कितना, 90 minus alpha, अगर यह 90 minus alpha, radius velocity में, हमेशा angle 90 होता है, तो यह कितना, alpha, अगर यह alpha, यह और यह 90, तो यह कितना, 90 minus alpha, यह 90, तो फिर यह angle कितना, alpha, यह alpha, फिर अगर यह alpha, यह दोनों triangle यह जैसे हैं, तो यह angle 22 meter, alpha, अगर यह alpha, तो यह 90, तो यह alternate angle से बोलो, यह angle कितना, alpha, अगर यह alpha, तो यह कितना, 90 minus alpha, और यह कितना, यह alpha, तो shortcut सुन लो, इतने angle तो आपको चाहिए भी नहीं है, पेपर में, shortcut यह है, एक यह angle बना लो चाहिए, एक यह angle बना लो, एक यह बना लो, और बस एक यह बना लो, आपको यह पता होना चाहिए, अगर चार्ज पार्टिकल वर्टिकल के साथ 30 डिग्री पे एंट्री मार रहे है, तो magnetic fields को बहर फैंकेगा, making an angle of 30 डिग्री स्मिट्री पे जाएगा हमेशा, यह स्मिट्री नहीं हो सकती, clear है, और यह भी एंगल क्या होगा, 30 and 30, तो यह एंगल, यह एंगल, यह एंगल, और यह एंगल हमे कि अगर यह 30, तो यह भी 30, simple, तो जतने एंगल में एंट्री हो रही है, उतने एंगल में, एंगल से एंगल से एंगल भी होगा, alpha particle, जैसे, suppose करो, आपको question में यह पूछा जाएगा, कि यह magnetic field है right की तरफ, और एक charge particle, यह एंटर कर रहा है इसमें, with making an angle of 30 degree, तो बोलो, जब यह exit करेगा यहां से, तो इसका velocity का angle क्या होगा, 30, और अगर यह 2 meter per second से enter कर रहा है, तो 2 meter per second से exit भी करेगा, velocity से एंगल रहेगी, रूल गानार है, जैसे for example, अगर यह magnetic field है, मतलब right की तरफ, और let us suppose, यह कोई charge particle इसमें enter कर रहा है, making an angle of कितना, 90, तो यह जब circle में घुमेग तो होगा क्या, यह बाहर निकलेगा, again making an angle of 90, shortcut clear है,